दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग इस प्रकार के सवालों को हल करना सीखेंगे और ये बात मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ, जो लोग इस वीडियो को देखने के बाद भी नहीं समझ पाएंगे, शायद वो कभी भी नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि इस वीडियो में ऐसे सवालों को हल करने का सबसे सरल तरीका बताया गया है। आप सभी लोग एकदम आराम से समझ सकते हैं, चाहे आप कितने भी कमज़ोर क्यों ना हो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, इस सवाल में आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक चित्र दिया गया है, यहाँ पे एक समकोण त्रिभुज दिया गया है। इस भुजा की लंबाई चार सेंटीमीटर है, इस भुजा की लंबाई तीन सेंटीमीटर, इस भुजा की लंबाई पाँच सेंटीमीटर। आपको इसी त्रिभुज से sine A tan A cosec A sine C tan C का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो भाई इन सब का मान निकालने के लिए सबसे पहले इनका आपको सूत्र पता होना चाहिए। तो चलिए हम लोग सबसे पहले सूत्र को समझ लेते हैं, ठीक है। तो देखिए सूत्र क्या होता है, सूत्र होता है साइन ए बराबर लंब बटा कर्ण, कोस ए बराबर आधार बटे कर्ण, टेन ए बराबर लंब बटे आधार, कॉट ए बराबर आधार बटे लंब, सेक ए बराबर कर्ण बटे आधार और कोसेक ए बराबर कर्ण बटे लंब। अब आपको ये जो छह सूत्र दिख रहा है इसको मैं याद करने का अभी मैं ट्रिक बता देता हूँ, आपको ये सब आराम से याद हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए साइन है, sine cos tan cot sec cosec, यहाँ पे छः चीज़ दिया गया है। इन्हीं छः इन्हीं छः चीज़ों को हम लोग त्रिकोणमिति अनुपात बोलते हैं, ठीक है। आप लोग इसको इसी क्रम में याद रख लीजिए, sine cos tan cot sec cosec, sine cos tan cot sec cosec, इसी क्रम में आप लोग याद रख लीजिए, आपको पूरे चैप्टर में फ़ायदा होगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इन सूत्रों को याद करने का तरीका जान लेते हैं, ट्रिक जान लेते हैं, उसके बाद हम लोग इन सवालों को लगाएंगे। तो देखिए इन सभी सूत्रों को याद करने का ट्रिक ये होता है, लाल बटे कक्का, ठीक है। आप लोग इसको याद कर लीजिए। इसमें एल का मतलब होता है लंब, ए का मतलब होता है आधार और के का मतलब होता है कर्ण। तो आपको ये पता चल गया एल का मतलब लंब, ये तीनों चीज़। तो आप लाल बटे कक्का लिखिए, फिर आप इसी में sine cos tan cot sec cosec बिल्कुल इसी तरह लिख लीजिए। देखिए मैं बिल्कुल क्रम से लिखा हूँ, यहाँ पे यू बना रहा हूँ, sine cos tan cot sec cosec इसी क्रम में। अब देखिए सूत्र आपका ऑटोमेटिक बनता जाएगा। साइन का सूत्र हो जाएगा लंब बटा कर्ण, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि साइन का सूत्र लंब बटे कर्ण है ही। कोस का सूत्र हो जाएगा आधार बटे कर्ण, तो यहाँ पे देखिए कोस का सूत्र है आधार बटे कर्ण। टेन का सूत्र हो जाएगा लंब बटे आधार, फिर कॉट का सूत्र क्या हो जाएगा आधार बटे कर्ण। अब नीचे आ गए तो नीचे से चलना पड़ेगा। और सेक का सूत्र हो जाएगा कर्ण बटे आधार, कोसेक का सूत्र हो जाएगा कर्ण बटे लंब। तो यहाँ से आपको छः सूत्र पूरा का पूरा याद हो जाएगा। अब इसमें आप लोग एक चीज़ समझ लीजिए, देखिए यहाँ पे साइन कॉस इनके बाद जो यहाँ पे लिखा रहता है यहाँ पे वो कोण होता है, ठीक है। क्या होता है, कोण होता है, यानी कि इनके बाद जो भी आएगा वो कोण आएगा, चाहे ए लिखा रहे, चाहे बी लिखा रहे, चाहे सी, चाहे डी, चाहे थीटा, कुछ भी लिखा रहे। तो आप हमेशा याद रखिए, साइन के बाद यहाँ पे कुछ भी लिखा रहे, साइन का सूत्र हमेशा लंब बटे कर्ण ही होगा। साइन ए का सूत्र भी लंब बटे कर्ण ही होगा। साइन सी अगर यहाँ लिखा है तब भी यही सूत्र होगा। साइन थीटा का सूत्र यही होगा। उसी तरह से कोस के बाद यहाँ पे कुछ भी आ जाए, हमेशा ही आधार बटे कर्ण ही इसका सूत्र होगा। ऐसे ये बात छः चीज़ों के लिए होता है, ठीक है। तो आपको ये छः सूत्र पूरा याद हो गया होगा। तो आप देख सकते हैं इन सभी सूत्रों में लंब आधार कर्ण लिखा हुआ है। तो हमें सबसे पहले जानना होगा कि लंब आधार कर्ण होता क्या है, ठीक है। अब देखिए, बहुत लोगों को लग रहा होगा कि मुझे पता है कि लंब आधार कर्ण क्या होता है, लेकिन रियल में उन्हें नहीं पता, ठीक है ना। चलिए अब अभी इसको समझते हैं, तब आपको समझ आ जाएगा। देखिए यहाँ पे ये त्रिभुज है, तो देखिए ये जो साइन टेन कोस इन सब का जो मान निकलता है ये केवल समकोण त्रिभुज से ही निकलता है। समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं? ऐसा त्रिभुज जिसके अंदर एक कोण नब्बे अंश का हो उसे समकोण त्रिभुज कहेंगे। तो आप देख सकते हैं इस त्रिभुज में ये वाला कोण नब्बे अंश का है, ठीक है, तो ये समकोण त्रिभुज है। अब यहाँ पे समझिए, इस नब्बे अंश के सामने वाली जो ये भुजा है इसको हम लोग हम लोग कर्ण बोलते हैं, ठीक है ना। यानी कि ये सबसे कर्ण सबसे लंबी भुजा होती है। आप देख सकते हैं कि इन सबसे लंबा भुजा यही है, यानी कि नब्बे अंश के सामने वाला तो हमेशा कर्ण होता है। अब देखिए, और ये लंब होता है, ये आधार होता है। अब देखिए लंब इसको बोल रहे हैं, आधार इसको। हम लोग लंब इसको भी बोल सकते हैं, आधार इसको भी बोल सकते हैं। अब हमें कैसे पता चलेगा कि कब लंब ये है कब आधार ये है? तो देखिए कोण के हिसाब से होता है। अगर मैं आपसे पूछूं कि कोण ए, अब देखिए यहाँ पे ए लिखा है ना, तो ये कोण ए है। अगर मैं आपसे पूछूं कोण ए के हिसाब से लंब आधार कर्ण कौन है, तो देखिए कोण ए के सामने जो भुजा रहेगा वो लंब होता है। अगर मैं कहूँ कोण सी के हिसाब से लंब कौन है, तो इसके सामने लंब ये हो जाएगा। यानी कि कोण ए के हिसाब से लंब कर्ण आधार अलग होगा, कोण सी के हिसाब से लंब कर्ण आधार अलग होगा। तो अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ कोण ए के हिसाब से लंब आधार कर्ण कौन है, तो कोण ए के सामने ये है तो ये हमेशा लंब होगा। कोण के सामने वाला लंब हमेशा कहलाता है, तो ये लंब हो गया। और ये कर्ण, कर्ण तो सबसे बड़ी भुजा होती है, नब्बे अंश के सामने वाली होती है, तो ये कर्ण तो हमेशा रहेगा। तो ये लंब हो गया, ये कर्ण हो गया, ये आधार हो गया, ठीक है। तो इसी चीज़ को हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं ताकि हमें सवाल लगाने में आसानी हो। देखिए कोण ए के हिसाब से लंब क्या है, चार है। देखिए इसके सामने लंब चार हो गया, आधार तीन हो जाएगा, कर्ण पाँच। कर्ण सबसे बड़ा रहेगा, देखिए चार तीन से बड़ा ये पाँच है, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं कोण सी के हिसाब से लंब आधार कर्ण कौन है, तो लंब मतलब कोण सी के हिसाब से इसके सामने ये है तो ये लंब हो जाएगा, तो लंब देखिए तीन हो गया, आधार ये चार हो जाएगा, कर्ण तो हमेशा सबसे बड़ा ही रहेगा। यानी कोण ए के हिसाब से लंब आधार कर्ण मैंने लिख लिया, कोण सी के हिसाब से ये तीनों मैंने लिख लिया, ठीक है। अब बहुत लोग सोचेंगे कोण बी के हिसाब से लंब आधार कर्ण कौन क्या होगा, तो भाई कोण बी नब्बे अंश का है, ठीक है, तो इसके हिसाब से लंब आधार कर्ण नहीं होता है। यानी जब भी आपसे ये सवाल इस तरह का सवाल पूछेगा तो यहाँ पे जो बाद में लिखा रहेगा ना, वो या तो यहाँ वाला ये वाला कोण लिखा रहेगा या तो ये वाला, ये नब्बे अंश वाला नहीं नहीं पूछा जाता, केवल यहाँ यहाँ वाला पूछा जाता है, ठीक है।
अब देखिए इतना समझ गए तो अब आपको सवाल लगाने में काफ़ी आसानी होगा, ठीक है। तो देखिए हम लोग इस सवाल को लगाते हैं, इसमें पूछा है साइन ए, तो भाई साइन ए बराबर लंब बटे कर्ण इसका सूत्र होता है। अब यहाँ पे कोण ए है ना, तो कोण ए के हिसाब से लंब कर्ण रख दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए कोण ए के हिसाब से लंब क्या है चार, तो यहाँ पे चार लिख देते हैं बटा कर्ण क्या है, कोण ए के हिसाब से कर्ण पाँच है, तो ये पाँच हो गया, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए कोस ए का सूत्र होता है आधार बटे कर्ण, तो यहाँ पे कोण ए है ना, तो कोण ए के हिसाब से आधार कर्ण लिखिए, तो कोण ए के हिसाब से आधार तीन है, कर्ण पाँच है, तो आधार के जगह तीन लिख दीजिए बटा कर्ण, कर्ण के जगह पाँच, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब टेन ए बराबर लंब बटे आधार होता है, तो कोण ए के हिसाब से लंब आधार लिख लीजिए, तो कोण ए के हिसाब से लंब हो जाएगा चार, आधार हो जाएगा तीन, तो ये हो जाएगा चार बटा तीन, यही आपका आंसर हो जाएगा। बिल्कुल इसी तरह से आप इन सब का भी मान निकाल सकते हैं। अब इन सभी सूत्र में केवल लंब आधार कर्ण ही तो आता है। चलिए हम लोग इसको लगा भी लेते हैं। कोसेक ए का सूत्र होता है कर्ण बटा लंब, ठीक है। तो इसके हिसाब से कर्ण क्या है पाँच, तो कर्ण की जगह ये पाँच लिख लेते हैं बटे लंब क्या है चार, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब बिल्कुल इसी तरह से चलिए हम लोग इन सभी का मान निकाल लेते हैं। कोण सी के लिए इन सब का मान निकाल लेते हैं। तो साइन सी, अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पे साइन के बाद ए रहेगा तभी लंब बटे कर्ण ही सूत्र होगा, यहाँ सी रहेगा तभी वही सूत्र होगा, मैंने आपको शुरू में बता दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे साइन सी का सूत्र मतलब साइन सी का मान निकालना है तो सूत्र लिखेंगे लंब बटा कर्ण। अब यहाँ कोण सी के हिसाब से लंब कर्ण रखिए यहाँ पे, तो कोण सी के हिसाब से देखिए लंब आपका तीन है, कर्ण आपका पाँच है, तो लंब हो जाएगा तीन बटे कर्ण हो जाएगा पाँच, यही आपका आंसर हो जाएगा। बिल्कुल इसी तरह से देखिए यहाँ पे कोण सी है, केवल सी है, तो सी के हिसाब से लंब आधार कर्ण रखते जाइए, आपका आंसर आता जाएगा। तो बिल्कुल इसी तरह से देखिए टेन सी का भी मान निकाल सकते हैं, तो लंब बटे आधार इसका सूत्र होता है। अब देखिए कोण सी है तो कोण सी के हिसाब से लंब क्या हो जाएगा तीन, आधार क्या हो जाएगा चार, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। इसी तरह से आप इन सब का भी मान निकाल सकते हैं। वैसे देखिए इस सवाल में केवल आपसे इतना ही केवल पूछा था, लेकिन मैंने पूरा कोण ए के लिए, कोण ए के लिए छः त्रिकोणमितीय अनुपात निकाल के सिखा दिया, कोण सी के लिए छः, यानी कि पूरा बारह त्रिकोणमितीय अनुपात मैंने आपको सिखा दिया। उससे ज़्यादा आपसे पूछा ही नहीं सकता भाई, केवल इसमें पाँच पूछा है तो उतना ही निकाल दीजिए, लेकिन मैंने आपको बारह पूरा निकाल के सिखा दिया ताकि कोई भी पूछे तो आप लगा सकें, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक सवाल और समझ लीजिए, उसके बाद मैं आपसे सवाल पूछूंगा तो आप लोग उसको ज़रूर लगाइए। अब देखिए इस सवाल में तीनों भुजा का लंबाई दिया था, जैसे इस भुजा का लंबाई तीन सेंटीमीटर दिया है, इस भुजा का लंबाई चार सेंटीमीटर दिया है, इसका पाँच, लेकिन मान लेते हैं इसी सवाल में ये वाला लंबाई नहीं दिया रहता तो कैसे इसको लगाते हैं। मतलब सवाल यही है, चित्र ये है, बस इसमें ये वाला लंबाई नहीं दिया है और आपको साइन ए टेन ए इन सब का मान निकालना है, तो क्या आप निकाल सकते हैं?
नहीं निकाल पाएंगे। क्यों? क्योंकि इसके सूत्र में लंब बटा कर्ण होता है, तो भाई लंब के जगह ये रख देंगे, कर्ण पता ही नहीं तो कैसे रखेंगे। तो यहाँ पे एक महत्वपूर्ण चीज़ समझ लीजिए कि जब भी आपको समकोण त्रिभुज में दो भुजा का लंबाई दिया रहता है तो आप उस इस तीसरे वाले को आप निकाल सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। यानी कि ये वाला अगर ये लंबाई ये लंबाई दिया है, ये तीसरा लंबाई नहीं दिया है, तो इसको हम निकाल सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय से। अगर ये दोनों लंबाई दिया है, ये वाला लंबाई नहीं दिया है, तब भी हम इसको निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यानी कि अगर ये सवाल आपको लगाना रहेगा तो सबसे पहले आप इस तीसरे भुजा को, तीसरे भुजा की लंबाई निकालेंगे, उसके बाद इनको लगाने का तरीका बिल्कुल वही होगा, ठीक है ना। तो अगर आप तीसरे भुजा को निकालना सीखना चाहते हैं पाइथागोरस प्रमेय से, तो मैंने पूरा अच्छे से समझाया हुआ है, तो उस वीडियो का लिंक मैं यहाँ पे ऊपर दे दूँगा। अब मैं आपसे यहाँ पे सवाल पूछता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये एक समकोण त्रिभुज है और आपको टेन ए और साइन सी का मान बताना है निकाल करके। इसका आंसर कमेंट में ज़रूर लिखिए। और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आ गया है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि उन्हें भी अच्छे से समझ आ जाएगा। और मेरी मेहनत के लिए इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए।